हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Sanjeev varshney और आप देख रहे हैं telecom guru यूट्यूब चैनल। और आज का जो हमारा ये वीडियो है, एक ये हमारे सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है, mister Sahil from Saudi Arab. तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि हमारे कोई एक ये हमने लास्ट वीडियो में इसके फीचर्स के एस वी मॉडल नंबर है V L S V seven zero, जो कि पैनासोनिक का एक वीडियो इंटरकॉम सिस्टम है, वीडियो डोर फोन है। तो इसके अंदर जो है कैसे हम इसको ऑपरेट करते हैं, तो ये बेसिकली हमने लास्ट उसमें केवल फीचर्स के बारे में बताया था। इस इस वीडियो के अंदर हम इसको प्रैक्टिकल डेमोस्ट्रेट करके आपको दिखाएंगे कि कैसे इसमें लॉक कनेक्ट कर सकते हैं, कैसे इसको आप एक्टिवेट करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक सेटअप कनेक्ट किया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये एक इसमें आउटडोर यूनिट है। आउटडोर यूनिट में इसमें आप देखेंगे ये कैमरा है यहाँ पर, और ये आपका इसमें एक इंडिकेटर इसमें अवेलेबल है, और बेल इंडिकेटर है और बेल का बटन है। और बैक साइड में इसमें देखेंगे तो यहाँ पर जो है कैमरे की एडजस्टमेंट अवेलेबल है कि भाई आप लेफ़्ट राइट कर सकते हैं। और साथ में यहाँ पर दो पॉइंट्स दिए हुए हैं जो कि आपके D one and D two. तो यहाँ पर डी वन में हमने ऑरेंज वायर कनेक्ट किया है और डी टू में हमने ब्लू वायर कनेक्ट किया है। तो पहले हम फिजिकल कनेक्शंस के बारे में देखते हैं, फिर उसके बाद हम इसके ऑपरेशन के बारे में देखेंगे कि कैसे ये काम करता है। तो अब इसमें आप देखेंगे कि इसमें स्क्रीन में, स्क्रीन के अगर बैक साइड में जाते हैं तो यहाँ पर कुल मिला के जो है इसके अंदर आपके छः कनेक्शंस अवेलेबल हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये डी वन और डी टू, तो जो कि डी वन में हमने ऑरेंज वायर कनेक्ट किया था, तो यहाँ पर डी वन में हम ऑरेंज वायर कनेक्ट करेंगे और डी टू के अंदर यहाँ पर ब्लू वायर कनेक्ट करेंगे। साथ में ये दो वायर्स हैं, ये आपको यूज़ नहीं होंगे नॉर्मली। और यहाँ पर जो S one and S two, ये दो वायर्स अवेलेबल हैं जो कि लॉक के लिए कनेक्शन होता है। यहाँ के इसके थ्रू आप जो है ये एक स्विच का काम करता है जिसके थ्रू आप लॉक कनेक्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली एस वन पे हमने ब्लू वायर कनेक्ट किया है और एस टू पे हमने वाइट वायर कनेक्ट किया है। ये केवल स्विच का काम करता है। तो अब हम इसके कनेक्शंस कैसे करेंगे वो हम आपको बताते हैं। पहले लॉक के कनेक्शंस कैसे करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक ट्वेल्व वोल्ट की सप्लाई लिया है, ये बारह वोल्ट की सप्लाई है। और इसमें बारह वोल्ट की सप्लाई में आप अगर देखेंगे तो इसमें प्लस और माइनस, यानी यहाँ पर जो अवेलेबल है ये इसका बारह वोल्ट की सप्लाई का प्लस है और ये माइनस है। तो आप बारह से लेके बीस वोल्ट तक की कोई भी एसी या डीसी सप्लाई आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने जो प्लस है वो डायरेक्टली लॉक के, ये हमने देखिए यहाँ पर हमने डायरेक्टली लॉक से कनेक्ट किया है। इस सप्लाई का प्लस लॉक लॉक से कनेक्ट किया है। लॉक की किसी भी तार से कनेक्ट कर सकते हैं, वो पोलरिटी सेंसिटिव नहीं है। और जो लॉक का जो दूसरा वायर है वो बेसिकली हमने यहाँ पर वाइट वायर से कनेक्ट किया है, जो कि हमने एस वन और एस टू में कनेक्ट किया था। तो इसमें हमने वाइट वायर से कनेक्ट किया है और जो सप्लाई का नेगेटिव है वो हमने यहाँ पर दूसरी वायर यानी ब्लू से कनेक्ट किया है, जो कि हमारी वीडियो डोर फोन से आ रही है। तो इस तरीके से मतलब मीन्स ये एक सीरीज़ में कनेक्ट होगा, सप्लाई और ये जो आपका वीडीपी है ये इन सीरीज़ होगा लॉक के, यानी आपका जो एस वन है वो एस वन वायर हमारा ये है, this one is blue, और एस टू हमारा ये वाइट है। तो एस वन जो है ये सप्लाई के नेगेटिव से कनेक्ट होगा और एस टू जो है ये लॉक से कनेक्ट होगा और लॉक की दूसरी वायर जो है वो सप्लाई के पॉजिटिव से कनेक्ट होगी। तो ये तो रहे कनेक्शन की बात। अब हम बात करते हैं कि इसको ऑपरेट करके कैसे करते हैं। तो अब यहाँ पर हम इसको ऑन करके देखते हैं। सबसे पहले हमने ये डिफ़ॉल्ट स्टेज में है, जैसे जिससे में आप नया वीडीपी लेते हैं तो उस समय जो कनेक्शंस आते हैं, तो ये देखिए सबसे पहले जैसे ही आप इसको वो ओपन करते हैं तो यहाँ पर स्क्रीन पे यहाँ पर शो हो रहा है, इसकी लैंग्वेज आती है। तो यहाँ पर हम इसको प्रोग्राम करते हैं। यहाँ पर हमने ओके किया। ओके करने के बाद यहाँ पर जो है डेट एंड टाइम सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है। यहाँ पर आप अप डाउन करके आप इसको डेट एंड टाइम को सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई भी अगर आपको चेंज करना है इस तरीके से आप जो है इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपको अप या डाउन करना है। तो इस तरीके से आप सपोज़ हमने यहाँ पे टाइम सेट कर दिया, जो भी हमने टाइम सेट करना है, और टाइम सेट करने के बाद हम यहाँ पर ओके करेंगे। तो ये आपका जो डिवाइस है वो इनिशियलाइज हो जाएगा और आप PROGRAMMING मोड में एंटर कर जाएंगे। फिर हम ये जो ट्रिपल लाइन वाला जो बटन है इसको प्रेस करेंगे और इसके बाद ऑप्शंस देखिए। अब इसमें देखिए ऑप्शंस आते हैं इनिशियल सेटिंग। तो आपको इनिशियल सेटिंग को हम अगर ओके करते हैं तो इसमें हम देखते हैं क्या सेट कर सकते हैं। इसके अंदर हमारा टाइम एंड डेट हम सेट कर सकते हैं जो कि हम कर चुके हैं। और फिर हम जो है इसको यहाँ पर ओके करके, और अदर ऑप्शन है पावर सप्लाई फ्रीक्वेंसी, जिसको कि आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली जो भी आपकी कंट्री में फ्रीक्वेंसी चलती है 50 हर्ट्ज़ तो 50 हर्ट्ज़ करना है और 60 हर्ट्ज़ तो 60 हर्ट्ज़ करना है। और फिर नेक्स्ट ऑप्शन आता है एडजस्ट इमेज क्वालिटी। तो इमेज क्वालिटी को भी आप इसमें अगर आप एडजस्ट करना चाहें तो मीन्स आप ब्लू या रेड जो भी आप सेलेक्ट करना चाहें वो आप कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ जो है नेक्स्ट उसमें जो ऑप्शन आता है वो इनिशियल सेटिंग के अंदर सेलेक्ट लैंग्वेज, तो लैंग्वेज भी आप इसमें ऑप्शंस हैं वेरियस लैंग्वेज, तो आप यहाँ पे अपनी लैंग्वेज भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद हम बैक ऑप्शन में जाते हैं रिंग टोन्स। तो सेकंड ऑप्शन आता है रिंग टोन्स। तो रिंग टोन्स डाउन करके हम देखेंगे तो रिंग टोन्स के अंदर रिंग वॉल्यूम का ऑप्शन है, जहाँ पर आप वॉल्यूम को लाउड, जो बाय डिफ़ॉल्ट लाउड रहता है, आप इसे एक्स्ट्रा लाउड भी कर सकते हैं। अगर आप इसको सेलेक्ट करें, देखिए दिस इज़ एक्स्ट्रा लाउड, और अगर चाहें तो इसे नॉर्मल में भी सेट कर सकते हैं। ये नॉर्मल है, ये क्वाइट है, और ये आप म्यूट भी कर सकते हैं, तो कोई भी साउंड नहीं होगी। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ये लाउड में होता है, तो हम अभी इसे लाउड में ही रखते हैं। और इसके बाद फिर हम बैक जाते हैं तो सेकंड इसके अंदर ऑप्शन आता है रिंग टोन। तो टोन्स भी आप इसमें डिफरेंट डिफरेंट टोन सेलेक्ट कर सकते हैं। डोर फोन की टोन आपको क्या सेलेक्ट करनी है, तो इसमें तीन तरह की टोन्स अवेलेबल हैं। जो इसमें फर्स्ट टोन जो है नॉर्मल रहती है, आप देखिए ये भी टोन आप सेलेक्ट कर सकते हैं और ये भी कर सकते हैं, और ये इसकी डिफ़ॉल्ट टोन होती है। तो यानी तीनों में से कोई भी टोन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम येस कर देंगे तो नॉर्मल आपको रखना है, ओके, और रिपीट करनी है तो आप यहाँ पर रिपीट का ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से अब नेक्स्ट ऑप्शन, ये सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है कि जो आप अगर जब आप इसमें लॉक कनेक्ट करते हैं तो लॉक कनेक्ट करते समय आपको ये कनेक्टेड डिवाइसेस का ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो कनेक्टेड डिवाइसेस के ऑप्शन में आप जाएंगे डाउन करके और यहाँ पर आप ओके करेंगे। तो सबसे पहले डोरबेल का कनेक्शन है कि आपने किया है नहीं किया है। अगर आपने कनेक्शन किया है तो आप यहाँ पर डिवाइस कनेक्टेड सेलेक्ट करेंगे तभी आपकी डोरबेल काम करेगी। और सेकंड है इलेक्ट्रिक लॉक। अगर आपने लॉक कनेक्ट किया हुआ है तो लॉक तो आपको इलेक्ट्रिक लॉक कनेक्शन में इसमें ओके करना है। तो जैसे ही आप ओके करते हैं तो इसमें ऑप्शन आता है डोर फोन, तो यानी यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे डोर फोन। तो डोर फोन इसमें बाई डिफ़ॉल्ट जो कनेक्शन है यहाँ पर आता है नो कनेक्शन, यानी इसमें कोई भी कनेक्शन नहीं है, आपका लॉक कनेक्टेड नहीं है। तो आपका आप बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर आ जाएंगे connected to electric lock one, एक ही लॉक का आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस पर हम अप डाउन करके अप करेंगे और फिर यहाँ पर हम ओके कर देंगे। तो ओके करने के बाद इसमें टाइमिंग आएगा कि आपको लॉक कितने समय के लिए खोलना है। तो सपोज़ आपको एक सेकंड या दो सेकंड जितने समय के लिए भी आप लॉक खोलना चाहते हैं, तो सपोज़ मैं इसको दो सेकंड कर देता हूँ क्योंकि that is more than sufficient. तो ये हमने दो सेकंड किया और यहाँ पे हमने ओके कर दिया, तो ये हमारा सेव हो गया। तो मीन्स हमारा डोर फोन इलेक्ट्रिक लॉक वन से कनेक्ट हो गया। तो इस तरीके से हम यहाँ पर ये सेलेक्ट कर देंगे। और इसमें अदर सेटिंग्स में यहाँ पर आप रीसेट का ऑप्शन और जो है आप इमेजेस वगैरह जो है प्ले बैक वगैरह देख सकते हैं, या इमेजेस आपको डिलीट करनी है या डेमो मोड में चलाना है तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। और साथ में जो है ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शंस वगैरह जो हमारे नेक्स्ट उसमें ऑप्शंस में आती हैं, जो कि आप क्यू आर कोड स्कैन करके आप इसकी ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब हमने इस तरीके से इसके कनेक्शन कर दिए हैं। अब हमारा ये डिवाइस कनेक्टेड है। अब हम कॉल करके देखते हैं और लॉक ओपन करके देखते हैं कि लॉक ओपन होता है या नहीं। तो ये हमने सबसे पहले बेल किया, तो हमारा ये सिनेरियो है कि आप जैसे ही इसमें टॉक का बटन प्रेस करते हैं तो ये हमारी टॉकिंग शुरू हो गई, हमारी बात शुरू हो गई। अब हम इसमें जो है ये जो हमने लॉक कनेक्ट किया हुआ है, अब उस लॉक को हम जैसे ही इसमें लॉक की की बन के आ जाती है, इस की को हम प्रेस करेंगे और ये हमारा लॉक, ये हमने लॉक कनेक्ट किया हुआ है, जिसको कि हम ये देखिए डिस्प्ले पे लिखा है अनलॉक्ड ऑटोमेटिकली एंड। तो ये हमारा लॉक दो सेकंड के लिए ओपन हो गया। एक बार हम दोबारा इस चीज़ को ट्राई करते हैं। ये हमने देखिए बेल प्रेस किया और ये हमने टॉक का बटन प्रेस किया। अब हमारी बातचीत चल रही है। अब हम इसको लॉक को प्रेस कर देते हैं। ये हमारा लॉक प्रेस्ड हो गया। अब हम ये देखिए ये लॉक खुल गया। तो that means कि 12 वोल्ट से लेके आप 20 वोल्ट तक की कोई भी एसी या डीसी सप्लाई के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और ये आपका लॉक इस तरीके से ऑपरेट हो जाएगा। तो सर ये, ये अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and press the bell icon. और अगर आप इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरीज चाहते हैं या आप इस डिवाइस को परचेज़ करना चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इसको बेस्ट प्राइस में, बहुत ही इकोनॉमिकल प्राइस में आप परचेज़ कर सकते हैं। Thank you.